तो आज हम जाने वारे हैं संगम का दर्शन करने और दर्शन करने के रहे हम लोगों को बोर्ट करनी पड़ेगी तो चलिए पहले बोर्ट करते हैं तो यहां पर आपको दो प्रकार की बोर्ट में देंगी स्पीड बोर्ट और नॉर्मल बोर्ट हम लोग ने स्पीड बोर्ट लिये क्योंकि हम लोगों के बस टाइम कम था तो हम जल्दी जाके वापस आ सकते हैं स्पीड बोर्ट से तो ये हैं चिडिया के दाने जो कि फेकने से चिडिया उड़के उसे खाने आती है तो चलिए अब हम संगम की और बढ़ते हैं अबस्क्राइब बढ़ा है क्या ळांगि कैसे जांगी के रिया जैक च्गिर है 흩ोफें स safety क्यों की जाएंगि हर साल थंडियों के वक्त ये पक्षी साइबिरिये से माइगरेट करके संगम की ओर आते हैं और बिल्म और आते हुआ ऑरोर्च विया झाली के विचया झाल झाल गलमा जाले के विया झालिग जाते हैं तो यहां पर गंगा यम्मुना और सरस्वती मिलती हैं और यह माना जाता है कि यहां पर डूपकी लगाने से सारे पाप धुल जाते तो बहुत सारे शद्धालू यहां पर आते हैं और डूपकी लगाते हैं तो यहाँ पर आप देखी सकते हैं कि पानी के रंग में कितना फर्क है ये सबसे पवित्रस थल भी माना जाता है तो चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने निर्धारित स्थान की और तो ये है अकबर फोर्ट जैसे कि आप देखी सकते हैं जो कि अकबर ने बनवाया था सन 1853 में ये किला यमुना नदी के टट पर बनाया गया है और यहाँ पर बहुत सारे टूरिस्ट इसे विजिट करने भी आते है तर किला तो किला यहाँ वाँ भी आते हैं जो कि आते हैं अपने ने आते हैं तो अब हम वापस आ चुके हैं अपने बोट राइट के बाद और अब हम बढ़ेंगे टेंड्स की और कर्षं हता म हम बाद को चके हम झाने हम पर आने da mोटा के डा Z झाल झाल तो चलिए आपको भी ये छोटी जलक दी जाए टेर्ट्स के बारे में झाल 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 झाल